रामचंद्र जी है कुरुशेत्र से स्वागत है आपका अजी नमस्कार जी नमस्कार अधा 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 जी मैं मेरी उमर बावन साल आ जी हम और मुझे कब जी बहुत रहते कब जी जा रहे जी ठीके अच्छा देखिए सौफ सौट अजवाइन जीरा धनिया सौफ सौट अजवाइन जीरा धनिया देखिए फिर बोलना हूँ आप लिख लीजे घर की चीज़े सौफ सौट अजवाइन जीरा धनिया ये पांच चीज़े आप सो सो ग्राम खरीदें और इनको पाउडर बना लें सौफ, सौट, अजवाइन, जीरा और धनिया इनको पाउडर बना लें और पाउडर बना के रखें काफी बना लें लब सो सो ग्राम भी लेंगे तो पांच सो ग्राम हो जाएगा अब आप नमक जैतून लें नमक जैतून एक ऐसा नमक है जो जाएके में नमकी नहीं होता जाएके में हलका सा कड़वापन या खारापन होता है नमक जैतून अब दो चुटकी ये चुटकी कहता हूं मैंसे दो चुटकी नमक जैतून और ये जो पाउडर आपने बनाया धनिये का और मेथी का इसमें मिलाकर रोजाना आदा घंटा पहले खाने से पहले आप खाया करें दिन में दो बार आप ये अमल करते हैं तो आपको फाइदा होना मुम्किन है आज़े बात से जीवन मिश्रा जी स्वागत है आपका नमस्कार में जी नमस्कार सर अकिम साव को नमस्कार जैहिन सर स्वागत हम कैसे हैं सर मैं बहुत बेहतर हूँ आप बताएं कि इस तवियत आपकी बस मेरी तवियत तो ठीक है बस मेशेज की तवियत अभी ठीक नहीं है आपके बताएं से दे रहा हूं उनको जी और मेरे दो तिन सवाल नोट कीजिए बिलकुल बोलिए एक तो ये पूछना है है कि ये जो बताते हैं कि जैतुन का नमक और धनिया का पॉडर क्या हर आजमी को ले लेना चाहिए इससे कोई बिकत तो नहीं आएगी क्योंकि आज कल तो पेट का प्रोब्लम जो है 50% लोग ये 25-26 साल का लर्का है उसके आखों में गर्मी में खुजली सी होने लगती है और लाल हो जाता है तो ये मुंडी बुटी जो बताते हैं हकीम जी क्या उनको दे दें हो मुंडी बुटी दूसरा तो ये पूछना था जी ठीक है और ये हमारे मिसेज ये ले रहे हैं एक दो दिन के बाद में फिर नए दूसरे निकलाते हैं कभी कमर में कभी गले में कभी पेट में अच्छा ये कोई और दवा खा रहे हैं क्या आपकी मेसेज कोई इंगलिस दवा भी खा रहे हैं नए इंगलिस दवा तो बिल्कुल बंद कर रखके हैं सर्थ ठीके ठीके और और क्या सवाल? बढ़े सवाल तो ये तीन मैंने पूछा है इसी के बारे में पूछाता है ये जैतुन का नमक जो है धनिया के पॉर्डर में मिला के जैसे गैस का प्रॉब्लम है या और उल्ली वर है या जो भी दिक्ताता है तो कोई आम आदमी भी ले सकता है इसे? हाँ बड़ा अच्छा सवाल किया आपने इसको कोई भी ले सकता है अपनी उमर के अनुसार बारा साल से बारा साल के ज्यादा के लोग एक एक चमच तक ले सकते हैं तो बार धनिया पॉडर और नमक जैतुन यह पेट के सिस्टम को अच्छा करता है और पेट के सिस्टम में क्या क्या आता है? गैस, अइसिडिटी, कब्स, बवसीर और भी पेट की सूजन हो, लीवर की सूजन हो और क्रिटेनाइन बढ़ जाती है किडनी का फंक्शन खराब हो जाता है उसमें गंदगी ज़्यादा हो जाती है जिसे क्रिटेनाइन कहते हैं जिसकी वज़े से हमें डायलेसिस कराने पड़ती है हर हफते, हफते में दो बार तो यह इन रोगों के लिए और चर्म रोगों के लिए चर्म रोगों में जिनको खुझली दाने वगएरा वगएरा हो जाते है या सौराइसिस एक ऐसा मर्द जिसका कहीं इलाज मिलना मुझे तो पता नहीं कहीं है के नहीं है लेकिन इससे सौराइसिस भी भगवान अच्छा कर सकता है अच्छा आप अपनी मेसिस को दूसरे दें यह दवा और अगर ज़्यादा में दे रहे हैं तादाद में तो थोड़ी कम कर दें इसकी खुराइक आदा गिराम है और इससे भी कम देनी पड़े तो दीजें और एक चुटकी सोड़ा रोजाना दे दिया करिए खाना इनको और वुझे हैरत है कि कोई इंग्लीज दवा ने चल लाई तो यह कैसे इनको पित्ती सी उचलती है लेकिन आने वाले वक्त में इसको ठीक होना मुम्किन है तीसरा सवाल है 25 से 26 साल का एक लड़का है इनका जिनकी आखे लाल रहती है तो क्या उने मुंडी बूटी दे सकते हैं हाँ जरूर दे सकते हैं उनको एक बुंडी बूटी रोजाना एक हफते तक खिलाइए और पानी पिलाजिये करिए आपके बच्चे के यह तक्रीफ ठीक होना मुम्किन है अध्य प्रदेश से हैं रितेश स्वागत है आपका हाँ दोक्र साब ये मेरे पापा के लिए सवाल साज उनकी एज सिश्टी है तो उनके लिए जैजन का सरका गौंतिया चल रहा है तो लेकिन उनको एक डॉलम होती दोनों जो मशूरों में उनको डर्द होता है बहुत रहें का लवागत एक गेड़ साल से तो उसके लिए सब को चचच बता जीजिए नसका जो उनको आरा मिल जाए तब्यद कैसी है वाली साब की तब्यद कैसी है आपके अभी तो इतना कोई जीजित नहीं है दर्द तो उस है उनको उत्रमरत से लेकि पैर में बीपी शोगर की पॉलम है अभी मज़त 6-7 दिन ही हैं अभी तो नफ्कित नहीं है अभी तो फाइदा थोड़ा थोड़ा शुरू होगा और फिकर ना करें और मसूलों के लिए अगर मल्टी विटामिन की कमी है तो उसका एक कैपसूल आप दिया करें तीन तीन दिन में तो वो उससे जाएगी और अगर वो जरुरत के मताबिक हैं तो फिर एक बहुत आसान सा नुस्खा है देखिए यह जो पैटरॉल हम डालते हैं अपने स्कूटर मे यह पैटरॉल किसी कौटन में लेके ऐसे अटने दाट में अपने लगा के मूलेट का लें दिन में एक बार करना है यह बस और दो तीन दिन करना है उनके दाटों का दर्द अच्छा होना मुम्किन है कैल्शियम का खया लगके हर हफते कैल्शियम और मल्टी विटामिन का ए प्रों चालिश के बाद हर शक्स को एक मल्टी विटामिन विट कैल्शियम एक कैप्सूल या गोली जरूर हर हफते खानी चाहिए जम्मू से है हरपाल सिंग स्वागत है आपका नमस्कार मैडम जी नमस्कार सर हकीम साब नमस्कार जैहिन हरपाल जी स्वागतम मैं जी मैं जम्मू से बोल रहा हूँ मैंने अपनी मिस्स के लिए गोंच सियम हुआ था तो उनको डिस्क की प्रावलम थी पूरी कांग में दर्द आता था वो 15-20 दिन हो गया खाते हुए तो उनको थोड़ा सा फर्क तो हुआ है लेकर फिर थोड़ा से चांग को बारी बारी लग रही है और नसे जो है खिच रही है जब ऐसा लगे कि बरदाश नहीं हो रहा बहुत ज्यादा तकलीफ है तो आप दो तीन दिन चार दिन दद की दवा दे सकते हैं और फिर उसके बाद कभी ज़रूत नहीं पड़ती है तो घबराना नहीं ये गौन्स या जो है न एक अपरेशन टाइप है इसके लिए अपरेशन कराते हैं लोग कमर का और ये दवा भगवार ने ऐसी बनाई है कि ये बग ऐसे सीधी होंगी नसों में ताकत आएगी तो यहां टांगों में ऐसा खिचाओ आएगा और वो शिकायत भी करेंगी एक दुबार तो परवा नहीं करें जब दर्द जादा हो तो दर्द की गोली खा लें दो चारती लगातार ले लें ये न छोड़ें गॉंसिया आदा मेरे पास तुम्हें बड़ा खुश होँगा कि उनको फाइदा मुकमल तोर पर हो चुका है एक आखरी कॉलर है जिन से बात कर लेते हैं स्वागत है आपका हालो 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 जी सर आपका नाम किया है जल्दी से सवाल कर लिजी मेडम जी मैं नाम लाकन है जी वो क्या है मेरे मिस्स के बाल बहुत जड़ रहे हैं तो वो उपाई को पुशना था क्या उप्रेडम रहे हैं उम्र कितनी है उम्र इनकी है 28 से 30 साल ठीक है जी जिन महिलाओं या पुर्शों के भी बाल जड़ते हैं या पिंपल्स निकलते हैं या अंडर एज है हाइट नहीं बढ़ती है उनके लिए कुद्रत का एक अनमौल तफ़ा है जिसे गौन्द मौरिंगा सफेद कहते हैं ये गौन्द मौरिंगा सफेद नकली भी बहुत म एक गिराम रोजाना पानी दूद या नारियल पानी मिलाकर अगर उन्हें पिलाएंगे तो उनको फाइदा होना मुम्किन है गाज़ेबाद से हैं विनोज सैगर जी स्वागत है आपका जी नमस्कार मैडम जी नमस्कार सर हम अच्छे हैं आप बताई किया सवाल है आपका बढ़िया और हकीम जी को भी नमस्कार मीरा जैहीं आदाअप कैसे हैं भाई बहुत-बढ़िया हैं डक्सा आप बहुत-बहुत धन्मद मेरा कॉल लग गजी ही जी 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 मैडम बताईए सर अपना सवाल कर लीजी जी जी मैं ठूर्षी पर बैठा रहता हूं, हुँ जी बढ़ियाओं, बढ़ियाओं, सर टीवी बिलकुल मत सुनिये, देखे, टीवी सुनेंगे, तो बहुत देर में जवाब देंगे, टीवी मत सुनिये, फोन से बात कीजिए, पहला सवाल है मेरा, मैं जब कुर्शी पर बैठा रहता हूं, तो मेरे पैरों में स्वेलिंग आ जाती है, ठीक है, और जब मैं रात को सो जाता हूं, सु तो मेल भाल् को से बांद तो में मिल्च है, तो में लड़ा हूं को लात में जोड़ा है, अज– तामिक हार हैं कई नच को कहन खीना से लिए होता है अच्छा देखिए बच्चा को काफी लेट कर दिया फिर भी कोशिश कर लीजे और गॉन मौरिंगा सफेद एक आता है जो असली लेना जरूरी है नकली भी लोग बहुत बेचने लगें तो गॉन मौरिंगा सफेद एक गिराम बच्चे को पानी में मिलाकर दूद में मिलाकर या नारियल पानी मिलाकर जैसे भी आपकी हैसियत है हालात हैं इस हिसाब से दीज़ें कि वह भी बहुत महिंगा आता ना 40-50 रुपे का नारियल पानी तो गरीबों के लिए पानी से ही काम चल जात है रईस लोग नारियल पानी में भी ले सकते हैं यह उनको दो-तीन महीने दीजें उनकी हाइट का पैमाईश कर लिजें कितनी है और फिर दो-तीन महीने बाद देखना कितना है उनको फर्क पड़ा दूसरा सवाल पैरों में स्पेलिंग रहती है जब भी यह पैर लटका के बै ज्यादा है एक हफ़ते में एक केलिशम की गोली खा लिया करिए यह स्वेलिंग आपकी अच्छी होने लगेगी और कॉलिस्टॉल जो आपका बढ़ गया है उसके लिए सिर्का लीजे कलाउंजी का कलाउंजी का सिर्का दो या तीन चमच एक गिलास पानी में डाल कर रोज पी लिया करिए आपका कॉलिस्टॉल लेबिल ठीक होना मुम्किन है पत्नी के लिए गुटनों में दर्द गुटनों को दर्द का एक तफ़ा है अवाम के लिए जंता के लिए यह मैंने घर घर तक इसको पचार किया और लोगों को बड़े फायदे हुए गौन सियाह नाम क एक गौन आता है जिसे काला गौन भी कहते हैं लेकिन बतकिस्मती से अब इसे लोग नकली बहुत बेचने लगे असली लेना आपकी जिम्मेदारी है क्योंकि हम दुकान पर जाते हैं तो मांगते हैं तो वो एलवा दे देते हैं एलवा नहीं लेना या कोई और गौन दे द ली तो 15-16 रुपे रोज का इलाज है एक ग्राम लीजे अधा ग्राम सुवे दीजे अपनी मैडम को अधा ग्राम शाम को खाने के बाद देना है पानी से देना या बगर चर्बी के दूस से यह 100 ग्राम खतम नहीं हो पाता कि मरीज का ठीक होना मुम्किन होता है